नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बिना लहसुन प्याज की आलू की ग्रेवी वाली सब्ज़ी जो कि झटपट बन के तैयार हो जाती है और इसे आप आराम से पूरी पराठे के साथ या चावल के साथ भी खा सकते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करने हैं, सबसे पहले आलू को प्रेशर कुकर में बॉईल कर लेने हैं। बॉईल करने के बाद इसको ठंडा करके इसको छील लेना है। छीलने के बाद इसको हम कट नहीं करेंगे, इसको क्या करेंगे, हाथों से ही थोड़ा सा क्रश कर देंगे, यानी एक बार क्रश करेंगे और इस तरह से, क्योंकि हमें बिना लहसुन प्याज बिना टमाटर की सब्ज़ी बनानी है तो क्या होगा, इससे हमारा सब्ज़ी में ग्रेवी बनेगा। तो सिर्फ हल्का सा प्रेस करना है, बस हमारा आलू है सब्ज़ी बनाने के लिए रेडी हो जाएगा। अब हम गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें हम डालेंगे तीन से चार बड़ा चम्मच तेल। आप अगर घी में बनाना चाहते हैं तो घी में भी बना सकते हैं। इसके बाद इसमें एक छोटा चम्मच हम जीरा डालेंगे। जीरा जब तक पके तब तक क्या करना है, हरी मिर्च और अदरक का एक पेस्ट बना लेंगे, दरदरा सा ही बनाएंगे, बहुत बारीक नहीं। और उसे क्या करना है, इस तेल में डाल देना है। बस इसे हमें क्या करना है, कुछ सेकंड के लिए यानी तीस सेकंड के लिए ही तेल में इसे हमें भूनना है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा हमारे सब्जी में। इसके बाद हम आधा छोटा चम्मच हल्दी, दो बड़ा छोटा चम्मच डालेंगे हम यहाँ पे धनिया जीरा का पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर है तीखा वाला, वो एक छोटा चम्मच डाल देंगे। और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह तेल में। और यहाँ पे गैस का फ्लेम बिल्कुल लो होगा, नहीं तो हमारे मसाले जल जाएंगे। और यहाँ भुना हुआ पिसा हुआ जीरा का पाउडर है, वो भी हम एक छोटा चम्मच डाल देंगे। मिक्स करेंगे और इसमें हम अपना क्रश किया हुआ आलू को डाल देंगे। बस बहुत ही झटपट ये सब्जी बनके तैयार होती है। आलू हमारा बॉयल्ड है तो इससे क्या होगा, हमारी सब्जी है ना झटपट बनके तैयार होती है। और साथ में यहाँ पर डालेंगे सेंधा नमक एक बड़ा चम्मच। आलू में जितना भी है स्वाद अनुसार आप नमक डाल लें। डालने के बाद इसे हम एक मिनट ही भूनेंगे मसालों के साथ, ताकि हमारा आलू भी थोड़ा सा फ्राई हो जाए। इसके बाद इसमें हम डालेंगे पानी। तो पानी आपको जैसा ग्रेवी बनाना है वैसे उस हिसाब से पानी डाल ले। तो यहाँ ये एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालना है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे इसमें।
और इसे खुले में ही हमें तीन से चार मिनट पका लेना है और हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार है। तो देखिए ये हमारी जो सब्ज़ी है बिल्कुल रेडी है। बस गैस को कर देंगे बंद और ये ठंडा होने के बाद थोड़ा गाढ़ा और हो जाएगा। इसके बाद जिस भी बर्तन में हमें सर्व करना है उसमें हम निकालेंगे। और ये बिना लहसुन प्याज की सब्ज़ी है जो कि झटपट बन जाती है। बस आलू हमारा उबला हुआ होना चाहिए, बनने में पाँच मिनट से कम ही टाइम लगता है और हमारा सब्ज़ी बन करके रेडी है। तो आज ये सब्ज़ी मैं पराठे के साथ सर्व करूँगी। तो गर्मा गर्म पराठा सेकिए और आप चाहें तो पूरी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। और गर्मा गर्म ये सब्ज़ी बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होता है दोस्तों, और कम समय में बहुत ही अच्छा सब्ज़ी बन के तैयार है। इसकी Recipe आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नए हों तो सब्सक्राइब करें।